नमस्कार दोस्तों, आप सभी का the victory adda में स्वागत है। आज की वीडियो में हम SSC CHSL की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें आपको कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, क्या लास्ट डेट है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बनेगी मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। SSC CHSL में वैकेंसी आई हुई है, जिसमें पोस्ट है एलडीसी, डीईओ और जेएसए की। टोटल पोस्ट जो आई हुई है, वैकेंसी आई पैंतालीस सौ आई हुई है। ऑल इंडिया वैकेंसी है, ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करना है। एसएससी की वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगी, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने की स्टार्टिंग डेट जो है वो आपकी छः बारह छः दिसंबर है और लास्ट डेट जो है वो चार जनवरी है। इसकी एग्जाम की टेंटेटिव डेट है फरवरी या मार्च में 2023 में होगा एग्जाम, ठीक है। इसमें आप फीस की बात कर लेते हैं। एग्जामिनेशन जो सॉरी इसकी एप्लीकेशन फीस है वो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपये है। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, फीमेल और अदर्स के लिए जो है जीरो रुपये है, मतलब एक रुपये रहने लगी। पेमेंट मोड जो है वो ऑनलाइन होगा, यानी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के थ्रू आप इसकी पेमेंट कर सकते हैं। इसकी एज लिमिट जो है वो अट्ठारह से सत्ताईस साल मांगी गई और एज जो कैलकुलेशन की जा रही है वो एक एक दो हज़ार बाईस से की जा रही है। इसमें जो रिलैक्सेशन मिलेगा वो आपको गवर्नमेंट रूल के हिसाब से इसमें आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसकी जो नोटिफिकेशन है वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा और Telegram Channel का जो लिंक है वो आपको हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसकी पीडीएफ Download कर सकते हैं। इसमें क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है एलडीसी और जीएसए में जो क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ पास है। डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी डीईओ में twelfth pass with science and math होना चाहिए आपका सब्जेक्ट, ठीक है। ये इसकी क्वालिफिकेशन है। आइए इसकी सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसके पहले टीयर वन होगा जो रिटन एग्जाम होगा, फिर टीयर टू होगा वो भी रिटन एग्जाम होगा, और टीयर थ्री होगा वो स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंटेशन मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। आइए इसके टीयर वन रिटन एग्जाम की बात कर लेते हैं। रिटन एग्जाम में आपका जैसे कि निगेटिव मार्किंग जो है वन फोर्थ की होगी, एक घंटे का पेपर होगा और ऑनलाइन पेपर होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड पेपर होगा, आपका टेस्ट होगा। इसके सब्जेक्ट जो होंगे वो आपकी रीजनिंग आएंगे, इंटेलिजेंस, जनरल इंटेलिजेंस के पचास क्वेश्चन आए, सॉरी पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, पचास नंबर के होंगे। जनरल अवेयरनेस यानी जीके के क्वेश्चन आएंगे पच्चीस, जो पचास नंबर के होंगे। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड मैथ के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, पचास नंबर के होंगे। और इंग्लिश लैंग्वेज के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, पचास नंबर के होंगे। टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे, दो सौ नंबर के होंगे। एक घंटे का आपका पेपर रहेगा, वन फोर्थ इसकी निगेटिव मार्किंग रहेगी। ये सारी जानकारी आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो थी मैंने आपको दे दी है सीएचएसएल की, एसएससी की, जो एलिजिबल है वो इस फॉर्म को जरूर भरे। पैंतालीस सौ वैकेंसी आई हुई है, बहुत अच्छी पोस्ट इसमें रहती है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.